आज हम Capsicum Tomato का गार्लिक सॉस रेडी करेंगे। इसको आप Dip भी बोल सकते हैं। इस सॉस को आप nachos, pasta, pizza, garlic paratha इन सब के साथ सर्व कर सकते हैं। सॉस रेडी करने के लिए हमने दो Tomato कट कर लिए हैं और वन Capsicum कट कर लिए अच्छे से। एक पैन में हम कटे हुए Tomato और Capsicum डालेंगे इस तरह से। हल्का गर्म होने के बाद हम टू टेबल स्पून मेयोनीज डालेंगे इस तरह से। One and half table spoon हम Schezwan chutney डालेंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसको। लगभग इसको दो से तीन मिनट लगेंगे। अच्छे से उबलने लगेगा। इस तरह से। अब हम इसमें one tablespoon red chilli flakes, half tablespoon हम Oregano मिक्स करेंगे इस तरह से और इसको चला लेंगे। लगभग तीन से चार मिनट तक हम इसको अच्छे से उबलने देंगे। लो मीडियम फ्लेम फ्लेम पे ही पकाएं आप इसे इस तरह से। अब हम इसमें थ्री Cheese cube ऐड करेंगे इस तरह से और इसको मिक्स कर लेंगे। ये बहुत ही टेस्टी होता है। अच्छे से मिक्स होने के बाद हम इसको दो मिनट के लिए छोड़ देंगे तो ये हल्का गाढ़ा हो जाएगा। ये देखिए, हल्का गाढ़ा होने के बाद हम इसको सर्व कर लेंगे इस तरह से। गार्लिक पराठे के साथ हमने सर्व किया है।